नमस्कार, public Asia न्यूज में आपका स्वागत है। बहुत बड़ी खबर आ रही है इस वक्त यूपी के औरैया से, जहां कोरोना वायरस से दिनों दिन बढ़ते संक्रमण के बीच में सड़क दुर्घटनाओं में भी इजाफा होता जा रहा है। लॉकडाउन के बीच भी सरकारों के प्रवासी कामगार श्रमिकों को उनके घरों तक पहुंचाने के तमाम इंतजाम के बीच भी लोग पैदल या फिर खतरा मोल लेकर घरों की ओर रुख कर रहे हैं। ऐसे ही लोगों से भरे ट्राला को शनिवार को औरैया में डीसीएम ट्रक ने पीछे से टक्कर मार दी, जिससे 24 लोगों की मौत हो गई, जबकि 25 लोग घायल हैं, जिनको अस्पताल में भी भेजा गया है। गंभीर रूप से घायल 20 मजदूरों को सैफई मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया है, जबकि अन्य घायल जिला अस्पताल में भर्ती है। सीएमओ औरैया ने 24 लोगों की मौत की पुष्टि की है। मौके पर कमिश्नर आईजी भी पहुंच गए हैं। प्रशासनिक अधिकारी और कर्मचारियों के साथ स्वास्थ्य विभाग की टीम भी मौके पर मौजूद है। पुलिस और स्वास्थ्यकर्मी राहत और बचाव कार्य में जुटे हुए हैं। डीएम अभिषेक सिंह ने बताया कि घायलों को इलाज के लिए जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। गंभीर रूप से घायलों को सैफई मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया है, जहां पंद्रह घायलों की हालत काफी नाजुक बनी हुई है। औरैया में कोतवाली क्षेत्र के चिहुली में हाईवे पर शनिवार को नेशनल हाईवे पर एक ढाबे के बाहर खड़े कंटेनर में तेज रफ्तार डीसीएम ने टक्कर मार दी। टक्कर के बाद कंटेनर व डीसीएम दोनों गड्ढे में जा गिरी। इसमें सवार 24 मजदूरों की मौत हो गई। शनिवार की सुबह करीब चार बजे मजदूरों को लेकर गोरखपुर जा रहे कंटेनर एक ढाबे के बाहर रुका। मजदूर दिल्ली व फरीदाबाद से कंटेनर में सवार हुए थे और गोरखपुर जा रहे थे। चालक चाय पीने चला और मजदूर सो रहे थे। इसी बीच तेज रफ्तार डीसीएम ने कंटेनर में टक्कर मार दी, जिससे कंटेनर गड्ढा में जा गया और डीसीएम भी गड्ढे में पलट गया। <coughs> ढाबे के लोग भागे, चीख पुकार मच गई। पुलिस मौके पर पहुंची और पाँच बजे से राहत कार्य शुरू हो गया। क्रेन से कंटेनर व डीसीएम को हटाकर दबे हुए लोगों को निकाला गया। जिला अस्पताल में 24 लोगों को मृत घोषित किया गया। पंद्रह गंभीर घायलों को सैफई रेफर कर दिया गया है, जबकि 20 मामूली घायलों का जिला अस्पताल में इलाज चल रहा है। डीएम अभिषेक सिंह ने बताया कि मजदूर दिल्ली से गोरखपुर जा रहे थे। मजदूर झारखंड, देवरिया व पश्चिम बंगाल के हैं। कई मृतकों के नंबर मिलने पर उनके स्वजन को सूचना दी गई है। मंडलायुक्त सुधीर एम बोबड़े ने बताया कि घटना की जांच के आदेश दिए हैं। मृतकों के नाम में राहुल, नंदकिशोर, केदारी यादव, सुधीर, उत्तम निवासी गोपालपुर थाना पिंडा झारखंड, अर्जुन राजगोस्वामी, मिलन गोवर्धन, गणेश निवासी पुरुलिया पश्चिम बंगाल, चंदन राजभर, नकुल महतो, सत्येंद्र निवासी बिहार व सोमनाथ आदि हैं। उधर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मौके पर पहुंचे कमिश्नर सुधीर एम बोबड़े से फोन पर घटना की जानकारी ली और शोक और शोक संवेदना व्यक्त की। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने औरैया में सड़क दुर्घटना में प्रवासी कामगारों, श्रमिकों की मृत्यु पर गहरा शोक व्यक्त किया है। उन्होंने शोक संतप्त परिजनों के प्रति अपनी संवेदना व्यक्त की है। मुख्यमंत्री ने पीड़ितों को हर संभव राहत प्रदान करने तथा सभी घायलों का समुचित उपचार कराने के निर्देश भी दिए हैं। उन्होंने मंडलायुक्त कानपुर तथा आईजी कानपुर को तत्काल मौके पर पहुंचकर राहत कार्य अपनी देखरेख में संपन्न कराने तथा दुर्घटना के कारणों की जांच कर आख्या उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं। घायलों के बेहतर इलाज के निर्देश दिए गए हैं। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने ट्वीट कर शोक संवेदना व्यक्त की है। इसके अलावा उन्होंने लिखा है कि ऐसे हादसे मृत्यु नहीं, हत्या है।